नमस्काव दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर जिस पर मैं आपको बताऊंगी किस तरह एक लॉंग से प्रचंड वशी करण किया जाए जी हाँ, सिर्फ एक लॉंग और कोई सामगरी नहीं चाहेगे सिर्फ एक लॉंग से किस तरह प्रचंड वशी करण कर सकते हैं, किस तरह किसी व्यक्ति को पूर्ट अपना बना सकते हैं एक लॉंग के माध्यम से तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आखिर करना क्या है हमें सिर्फ एक लॉंग लेनी है और इस एक लॉंग को हमें एक पूरा दिन अपने मुह में दबा कर रखना है जी हाँ और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं जब ये लॉंग आपने अपने मुँ में रख रखे हो तो आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है जी हाँ उस पूरा दिन आप उस व्यक्ति के बारे में सोचिए जब आप ये लॉंग अपने मुँ में रखेंगे और 24 घंटे के बाद जब आप ये लॉंग अपने मूँ से निकालेंगे तो इसे सूखने के लिए रखते हैं जब ये लॉंग सूख जाए तो इसका चूरन बनाईए और इस चूरन को उस व्यक्ति को खिलाईए जिसे आप वश में करना चाहते हैं जैसे ही ये चूरन उस व्यक्ति के मूँ में जाएगा वो व्यक्ति आपकी बोली बोलने लगेगा जी हां कुछ ऐसा ही असरदार वशीकरण है ये जी हां ये शक्तिशाली वशीकरण है सिर्फ एक लॉंग से प्रचंड वशीकरण है ये तो इस विधी को अपनाईए और एक लॉंग के माध्यम से किसी व्यक्ति को अपना बनाईए किसी को इस हद तक अपना बनाईए कि वो आपके दूव जाने के नाम से ही काप चाहे वो डव जाए कि आप अगर उन्चे दूव चले गए तो होगा क्या वो अपनी जिंदिगी कैसे जीएंगे जी हां इतना प्रचंड वशीकरण है ये तो इसे करने से पहले ही जरूर सोच लिजेगा कि आप उस व्यक्ति को वश में करना ही चाहते हैं तभी स्विधी का प्र से आप सामने वाले व्यक्ति को वश में कर सकते हैं लेकिन इन सब की भी एक शर्थ होती है इस वशीकरण की भी एक शर्थ है अगर शर्थ को आप मानेंगे तभी ये वशीकरण सार्थक सिद्ध होगा और वो शर्थ ये हैं कि इसके बारे में आपको किसी को बताना नहीं है पूरा दिन एक लॉंग आपको मुँ में रखनी है लेकिन इसकी जानकारी किसी को नहीं होनी चाहिए किसी को ये नहीं पता चलना चाहिए कि आपके मुँ में एक लॉंग है क्योंकि अगर इसकी जानकारी किसी को हो गई तो ये वशीकरण साब तक नहीं होगा मतलब ये वशीकरण काम भी नहीं करेगा तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा कि इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी ना हो कि अगर जानकारी हो गई तो वशीकरण अपना असर नहीं दिखा पाएगा और आपको लगेगा ये तरीका गलत है बलकि ये तरीका सही है लेकिन आपका इसके बारे में चर्चा करना या किसी को जानकारी देना ये गलत है दश को वशी करन अपना सब तभी दिखा पाता है जब इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाए इसके बारे में किसी से कोई बात ना की जाए किसी को बताया ना जाए कि हम ऐसा कोई वशी करन करना चाहरे हैं या किसी व्यक्ति को अपने वश में करने की सोच रहे हैं, अगर आप ऐसा बता देंगे और उसके बाद ये वशी करन करते हैं, तो ये वशी करन कभी भी साब्थक सिद्ध नहीं होंगे, तो इसलिए कोई भी विधी अपनाने से पहले इस बात का खास तौर पर ध्यान कि वशी करन करने से पहले, खास कर ये विधी अपनान इस पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको इसका जिक्र नहीं करना है किसी से, कोई बात नहीं करनी है, बस अपने मन में ठान लीजे, उस व्यक्ति का ध्यान कीजे और वशी करन हो गया, इतना सिंपल वशी करन है कि आ कोई और समस्या है, कोई जानकारी चाहते हैं तो स्क्रेन पर जो number दिखायाँ गया उस number पर call कीजे, बात कीजे आपको हम समस्या का समधान होगा, आपको हम जानकारी दे जाएगी किसी और वशीकरन के बारे में या कोई ऐसी समस्या है जिसका समधान आपसे नहीं हो रहा है तो आपकी समस्या का समधान फोन पर किया जाएगा फोन कीजिए आपकी समस्या का समधान होगा और आपको एक खुश हाल जिंदगी मिलेगी जी हाँ तो फिलाल दीजे इजाज़त फिर हाजर होंगे एक और नए तरीके के साथ कि किस तरह आप खुद को खुश रख सकते हैं जैम आता दी दोस्तों